नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप देखेंगे भर्ती के एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन के बारे में। और ये जो भर्ती का लेटेस्ट नोटिफिकेशन देख रहे हैं ये Indian Military Academy Dehradun Uttarakhand के द्वारा जारी किया गया है। ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आती है। और ये जो एम्प्लॉयमेंट नोटिस आप देख रहे हैं ये ऑफिशियली एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में, जो कि 2 से 8 सितंबर 2023 का एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर है, उसमें ये पब्लिश हो चुका है। और जो वैकेंसीज निकाली गई हैं सभी के लिए आपने ऑफलाइन एप्लीकेशन फार्म आपने जमा करवाना होगा। ऑफलाइन जो एप्लीकेशन है, फॉर्मेट है, वो इससे अगली वीडियो में आपको मिल जाएगा। और डिटेल एडवर्टाइजमेंट भी आपको इस वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, वहां से इस डिटेल एडवर्टाइजमेंट को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं या आप एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर को देख सकते हैं पेज नंबर 44 के ऊपर। अब बात करते हैं कौन कौन सी वैकेंसीज है और किस प्रकार से आपने आवेदन करना है। आवेदन करने के लिए जो आपने अपना ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो भरना है उसको एक बार आप नोट कर लें। The commandant Indian Military Academy Dehradun Uttarakhand के पते पर आपने अपना एप्लीकेशन फॉर्म, यदि आप एलिजिबल हैं तो या तो आप रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से भेज सकते हैं या स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेज सकते हैं या साधारण डाक के माध्यम से आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म को भेज सकते हैं। अब वैकेंसीज़ की बात कर लेते हैं। सबसे पहली जो वैकेंसी है ड्राइवर की वैकेंसी है। कुल वैकेंसी यहाँ रहेंगी 7 वैकेंसी। अनरिजर्व कैटेगरी में यहाँ 5 हैं, एससी के लिए 2 हैं। और ज़रूरी योग्यता की बात करें तो 10वीं कक्षा के साथ साथ आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए हैवी व्हीकल्स का, और 2 वर्ष का आपके पास अनुभव होगा तो आप इन सभी पदों के लिए अप्लाई कर सकते हैं ड्राइवर की। और 3 पद हैं यहाँ एलडीसी का, लोअर डिविजनल क्लर्क की बात करें। क्लर्क की बात करें तो 12वीं कक्षा आपने उत्तीर्ण कर रखी होगी और साथ में आपके पास टाइपिंग स्पीड होगी 35 शब्द प्रति मिनट, तभी आप एलडीसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एलडीसी के लिए जो टाइपिंग की बात है वो इंग्लिश में यदि आपकी 35 शब्द प्रति मिनट है या हिंदी भाषा में आपके 30 शब्द प्रति मिनट आपकी टाइपिंग स्पीड है कंप्यूटर के ऊपर, तभी आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकेंगे। अब बात करते हैं आगे कुक स्पेशल के लिए। कुक स्पेशल में यहाँ 2 ही पोस्टें हैं और 2 पोस्टों में से एक ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में यहाँ एक एक वैकेंसी है। कुक की बात करें तो 10वीं कक्षा के साथ साथ आपके पास इंडियन जो कुकिंग और प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए, नॉलेज आपको होनी चाहिए इंडियन कुकिंग की। अगली बात करते हैं वेटर की एक वैकेंसी है। वेटर की एक ही वैकेंसी है, इसके लिए 10वीं कक्षा आपने उत्तीर्ण कर रखी होनी चाहिए और कम से कम 1 वर्ष का अनुभव यदि आपका है तो आप वेटर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। ग्राउंडमैन की बात करें, एक ही पद है अनरिजर्व कैटेगरी में और इसके लिए भी 10वीं कक्षा आपने उत्तीर्ण कर रखी होनी चाहिए।
MTS चौकीदार की बात करें, एक ही वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में यहाँ वैकेंसी रहेगी। मैट्रिकुलेशन के साथ साथ आपके पास अपने ट्रेड में अनुभव होना चाहिए, यानी कि रिस्पेक्टिव ट्रेड में आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए। यदि आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है और दसवीं कक्षा आपने उत्तीर्ण कर रखी है तो भी आप MTS चौकीदार के लिए अप्लाई कर पाएंगे। आगे बात करते हैं ग्रूम की पोस्ट की। ग्रूम की एक पोस्ट है, एक ही पोस्ट है अनरिजर्व कैटेगरी में, इसके लिए भी दसवीं कक्षा उत्तीर्ण कर रखी होनी चाहिए। MTS मैसेंजर में भी एक ही पोस्ट है और ये पोस्ट जो है एक वैकेंसी है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में, इसके लिए भी दसवीं कक्षा आपने उत्तीर्ण कर रखी होनी चाहिए, तभी आप MTS मैसेंजर के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अब आगे बात करते हैं कि अप्लाई करने के लिए आपको जो लेटेस्ट इंस्ट्रक्शंस रहेंगी उसके एक बार आप नोट कर लें। सबसे पहले बात करते हैं एज लिमिट की। एज लिमिट की बात करें, जो ड्राइवर की कैंडिडेट हैं, ड्राइवर की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, उनकी एज लिमिट रहेगी 18 से 27 वर्ष के बीच की, और बाकी सभी पोस्टों के लिए आवेदन करने के लिए जो एज लिमिट रहेगी वो 18 से 25 वर्ष के बीच में। अपर एज लिमिट में छूट की बात करें, एससी एसटी कैंडिडेट को 5 वर्ष की ऊपरी आयु सीमा में, ओबीसी को 3 वर्ष की ऊपरी आयु सीमा में छूट प्रदान की जाएगी और फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट को ऊपरी आयु सीमा में 10 वर्ष की छूट प्रदान की जाएगी। ये एज लिमिट थी। और इसके बाद बात करते हैं कि आपने फ़ीस के रूप में कितने रुपए पे करने पड़ेंगे। फ़ीस की बात करें, यहाँ केवल आप जो फीस है, फ़ीस कटवाने के लिए आप केवल और केवल इंडियन पोस्टल ऑर्डर का ही इस्तेमाल कर सकते हैं। इंडियन पोस्टल ऑर्डर आपको किसी भी डाकखाने से उपलब्ध हो जाएगा और पचास रुपये की वैल्यू का आपने ख़रीदना है। और जो इंडियन पोस्टल ऑर्डर है वो आपने commandant Indian Military Academy Dehradun की फेवर में आपने बनवा कर भेजना होगा। जो candidate SC, ST, OBC, EWS और फिजिकली हैंडीकैप्ड और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं, उन्हें कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देनी है, वो फीस से एग्जेम्प्टेड रहेंगे। अब बात करते हैं फ़ोटोग्राफ की। एक फ़ोटोग्राफ आपने, कलर्ड फ़ोटोग्राफ आपने जो है वो आपने, जो कि तीन महीने से पुरानी नहीं होनी चाहिए, वो आपने एप्लीकेशन फार्म के ऊपर पेस्ट कर देनी है। और दो एडिशनल फ़ोटोग्राफ भी आपने सेल्फ अटेस्टेड करके वो आपने एनक्लोज करनी है अपने एप्लीकेशन फार्म के साथ। अब बात करते हैं कि अप्लाई करने की जो अंतिम तारीख रहेगी। अप्लाई करने की जो अंतिम तारीख है, रोजगार या एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में पब्लिश होने के 45 दिनों के भीतर आपको अप्लाई करना होगा। तो इस हिसाब से ये 16 अक्टूबर तक आप अप्लाई कर पाएंगे। 16 अक्टूबर 2023, 16 अक्टूबर 2023 इस भर्ती की आखिरी तारीख रहेगी। तो इस भर्ती का जो एप्लीकेशन फार्म आपने लेना है वो इससे नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होगा वहाँ आपको एक लिंक मिलेगा, वहाँ से आप एप्लीकेशन फार्म को डाउनलोड करके अप्लाई कर पाएंगे। इस प्रकार की लेटेस्ट नोटिफिकेशन और लेटेस्ट भर्तियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें, ताकि आपको इस प्रकार के भर्तियों के जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से आपको मिलते रहें। धन्यवाद।